Hello everyone, welcome to Abhinandan study point. Abhinandan study point पर आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, डेली शाम चार बजे gk और जीएस की क्लास होती है, जिसमें मैं आपको मिक्स्ड 25 महत्वपूर्ण प्रश्न करवाता हूं जो आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं और आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिलने के लिए। आप इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो आज का पहला प्रश्न है आपका, किताबुल हिंद के लेखक कौन थे? आपका राइट आंसर होगा Al Biruni. Option number D right answer होगा। अल बरूनी ने किताबुल हिंद को लिखा था। आप इसको ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, मार्केट रेगुलेशन सिस्टम किसके द्वारा पेश किया गया था? जो कि ये सिस्टम अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा पेश किया गया था। अलाउद्दीन खिलजी ने मार्केट रेगुलेशन सिस्टम पेश किया था। आप समझ गए होंगे, आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ये प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, चांदी का सिक्का टंका किसके द्वारा पेश किया गया था? जो कि ये इल्तुतमिश के द्वारा पेश किया गया था। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि चांदी का सिक्का जो जिसका नाम टंका था वो कि इल्तुतमिश के द्वारा पेश किया गया था। आप इसको ध्यान रखिएगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, दूसरा सिकंदर किसे माना जाता है? जो कि दूसरा सिकंदर अलाउद्दीन खिलजी को माना जाता है। अलाउद्दीन खिलजी क्या था? दूसरा सिकंदर। आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, दिल्ली की सल्तनत काल में किस कराधान प्रणाली आय का प्रमुख स्रोत था? जो कि ये जजिया था। Option number A right answer है, जो कि जजिया एक कराधान प्रणाली था जो कि दिल्ली सल्तनत के काल में एक आय का प्रमुख स्रोत था। आप समझ गए होंगे। दोस्तों, आप इस क्लास को लास्ट तक देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को जरूर मिलेगा, आप में इंप्रूवमेंट होगा और आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए आप काफ़ी अच्छे तरीके से प्रिपेयर भी हो सकेंगे। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय सेवाओं के लिए नियुक्ति की जाती है, जो कि ये नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा अखिल भारतीय सेवाओं के लिए नियुक्ति की जाती है। आप समझ गए होंगे। दोस्तों, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर बताना है कि प्रेजेंट में हमारे जो कि राष्ट्रपति कौन है और ये कितने नंबर के राष्ट्रपति हैं। आप समझ गए होंगे। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना अधिनियम कब पारित किया गया था? जो कि भारतीय नौसेना अधिनियम 1927 को पारित किया गया था। 1927 को भारतीय नौसेना अधिनियम पारित किया गया था। आप इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियां मानव शरीर में लगभग कितनी होती हैं? जो कि मांसपेशियां मानव शरीर में लगभग छह सौ उनतालीस होती हैं। 639 मांसपेशियां होती हैं मानव शरीर में। आप समझ गए होंगे।
नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, गंगा नदी गंगोत्री ग्लेशियर से व्युत्पन्न होती है और कहाँ पर समाप्त होती है? जो कि ये गंगा नदी गंगोत्री ग्लेशियर से उत्पन्न होती है और यह बंगाल की खाड़ी में समाप्त हो जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान रखिएगा इसको, एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सबसे लंबा महाद्वीपीय तट है? जो कि भारत के गुजरात राज्य में सबसे लंबा महाद्वीपीय तट है। आप इसको ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा चुका है ये प्रश्न। दोस्तों जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं आपके लिए डेली करवाता हूँ, आप इस क्लास को डेली जरूर ज्वाइन करें। इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट इकट्ठा करता है? जो कि ये यकृत है। यकृत आपका ग्लाइकोजन के रूप में कार्बो कार्बोहाइड्रेट को क्या है, इकट्ठा करता है। आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित किया जाता है, जो कि ये किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? रेक्टिफायर के द्वारा। रेक्टिफायर के द्वारा प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में क्या है, परिवर्तित करते हैं। आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस अंतरिक्ष यान का नाम क्या था जिसमें भारतीय मूल की कल्पना चावला अंतरिक्ष में गई थी? जो कि उस अंतरिक्ष यान का नाम था कोलंबिया। उस अंतरिक्ष यान का नाम कोलंबिया था जिसमें भारतीय मूल की कल्पना चावला अंतरिक्ष में गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान रखिएगा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी ध्यान देता है, जो कि ये किस पे ध्यान देता है? वैश्विक विकास चुनौतियों का समाधान निकालने पर। Option number A right answer होगा, जो कि वैश्विक विकास चुनौतियों का समाधान निकालने पर संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम पर क्या है, इस पे ध्यान देता है। आप समझ गए होंगे। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य सुरक्षा गार्ड कौन है? जो कि आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य सुरक्षा गार्ड डब्ल्यूटीओ है, World Trade Organization. Option number C right answer होगा। आप इसका फुल फॉर्म भी ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है डब्ल्यूटीओ का। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, एशियन विकास बैंक का मुख्यालय एडीबी कहाँ स्थित है? जो कि ये मनीला फिलीपींस में स्थित है। Option number A right answer है, जो कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में स्थित है। आप समझ गए होंगे। आपके दोस्तों बता दें कि एग्जाम में पूछा जाता है कि एडीबी का जो कि फॉर्मेशन कब हुआ था। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर जरूर बताना है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का स्थापना किस वर्ष में हुआ था। इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आज का ये आपका क्वेश्चन है। बता दें आपको सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, हरिप्रसाद चौरसिया किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? जो कि आपके हरिप्रसाद चौरसिया जी बांसुरी से संबंधित हैं। Option number A right answer होगा, आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा चुका है।
एटीन नंबर क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष में हुई थी? जो कि पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 में हुआ था। Option number C right answer होगा, 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। आप समझ गए होंगे। दोस्तों बता दें कि 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई हुई थी। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई किस वर्ष में हुई थी। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, महावीर की माता कौन थी? जो कि इसका राइट आंसर होगा Trishala. Option number B right answer होगा, महावीर की माता जी का नाम था त्रिशला। आप इसको ध्यान रखिएगा। दोस्तों अगर आपको ये क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिलने के लिए। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है आपका, केसरी समाचार पत्र किसने आरंभ किया था? जो कि ये समाचार पत्र आरंभ किया गया था बीजी तिलक जी के द्वारा, बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा केसरी समाचार पत्र को क्या है आरंभ किया गया था। आप समझ गए होंगे। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसराय था, जो कि पहला वायसराय था Lord Canning. Lord Canning East India Company का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसराय लॉर्ड कैनिंग था। आप इसको ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजों के विरुद्ध सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था? जो कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया गया था टीपू सुल्तान के द्वारा। टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के विरुद्ध सन अठारह सौ सत्तावन में 1857 में जो कि उसका विद्रोह हुआ था, टीपू सुल्तान ने भाग नहीं लिया था। तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई और नाना साहब क्या थे, भाग लिए थे। आप इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो की खुदाई किसके द्वारा करवाई गई थी? जो कि मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई गई थी आर डी बनर्जी के द्वारा। आर डी बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई थी। आप समझ गए होंगे। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, पहले गुप्त, पहले ज्ञात गुप्त शासक कौन थे? जो कि पहले गुप्त शासक थे आपके श्रीगुप्त। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है, जो कि श्रीगुप्त पहले ज्ञात गुप्त शासक थे। आप इसको ध्यान रखिएगा। दोस्तों अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए, आपको उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिल जाएगी। आप उस लिंक से ग्रुप, ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, आपको सभी पीडीएफ वहां पे प्रोवाइड कर दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सती को किसके द्वारा निषिद्ध किया गया था? जो कि सती को लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा निषिद्ध किया गया था। सती प्रथा को खत्म किया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। आप ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो दोस्तों ये थे अपने आज के सभी 25 महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करते हैं आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। अपने इस परिवार को और आगे बढ़ाएं ताकि जैसे जैसे अपने ये चैनल बढ़ेगा आगे, हम और अच्छी क्लासेस को प्रोवाइड आपके लिए ज़रूर करेंगे। तो आज की क्लास को ओवर यहीं करते हैं, मिलते हैं आपसे कल और बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ। Thank you.